यही तो कटेला। हिँड्यो। हिँड्यो यो। कौन आयो?
भंडारे को सफल बनाने में जिन भी लोगों ने सहयोग करा उनका बहुत बहुत धन्यवाद। है और किसी भी चीज़ को बनाने में ना बहुत टाइम लगता है, लेकिन हेलो जी, ये है दूसरा दिन और कल जन्माष्टमी वाली वीडियो आप लोगों ने देख ली होगी। आई होप कि पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो जय बद्री विशाल, जय भविष्य बद्री ज़रूर लिख देना। बाकी लगातार दो तीन दिन दिनों से ठीक से सो भी नहीं रखे थे तो आज थोड़ा लेट उठे और पूरा जो थकान था वो दूर कर दिया है। और थकान दूर करते अभी दिन का मैं जा रहा हूँ भविष्य बद्री यानी जो काम छूटा हुआ है आधा तो उसे पूरा कर लेते हैं और कल जन्माष्टमी के दिन बगडवाल देवता भी आए थे बाहर के तो यहाँ पे फिर से बगडवाल देवता का आगमन हो चुका है। जी और भी आ गए मंदिर से जो सामान वगैरह था कल का वो लेकर के पहुँच गए। देखो ताई जी पूरा पिट्ठा भर के आगे। भाई अभी पहुँच गए हैं भविष्य बद्री मंदिर के पास में और यहाँ आते ही ना बहुत तेज़ बारिश हो गई है और सामने देख लो मौसम इतना ख़तरनाक हो रखा ना। किस्मत अच्छी रही कि कल इतनी तेज़ बारिश नहीं हुई, कल सुबह से मौसम ठीक रहा और जिस काम के लिए हम आए हैं आपको पता ही होगा, कल जन्माष्टमी के दिन यहाँ भंडारा था और इधर जो डेकोरेशन वगैरह किया था तो उनको सारे निकालने, वो पाइप हैं वो सारे निकालने हैं, उनसे वो फ्लैग वगैरह उनको निकाल देते हैं क्योंकि इसके बाद टाइम नहीं मिलेगा, रोज़ रोज़ आना नहीं होगा, तो इसलिए उनको आज वहाँ से रोड तक सार देते हैं अभी ऐसे ही मौसम में। उसके बाद वहाँ से केवल गाड़ियों में जाना है नीचे मंदिर तक। और एक ख़ास बात, भंडारे को सफल बनाने में जिन भी लोगों ने सहयोग करा उनका बहुत बहुत धन्यवाद और आगे भी करते रहेंगे और नेक्स्ट साल इससे भी और बड़ा भंडारा करने की कोशिश करेंगे हम लोग। आपके सहयोग के बिना ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते हैं, इसीलिए आप लोगों का सहयोग भी बहुत ज़रूरी होता है। किसी भी काम को करने के लिए सहयोग बहुत ज़रूरी है, नहीं तो अकेले किसी एक आदमी की बस की बात नहीं है कि इतना बड़ा भंडारा कर सके। इसीलिए सारे लोगों ने मिलकर और क्षेत्र के सभी लोगों ने जिन जिसने भी सहयोग करा है उसका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए भाई अभी पाइप निकालना शुरू कर दिया है तो सारे निकाल देते हैं इनको। चलिए भाई पाँच मिनट में सारे जितने भी डंडे थे वो सारे निकाल दिए हैं पाइप और ये रहे झंडे, गीले हो गए बारिश से। बाकी लास्ट में इतने ही लोग बचे काम करने वाले, क्या करें अभी सारना में भाई लोगों।
ठीक है? तब जाके होगा। तो चलते हैं फटाफट इनको सार देते हैं। क्यों?
अब घर डाला लेको नि।
हाँ हाँ अपने घर पे लगाओ इनको झंडे डंडे के साथ। ठीक है?
सारा तुम मैं पाइप फोड़ गन।
यस भाई बोलने मेरे को कड़ी नहीं खिलाए बोल।
बड़ी बात नहीं खाया
चलो यार कोई नहीं मदद। क्यों?
पूरी कर ले
सेवा ही धर्म है यार।
धर्म ही सेवा है।
हाँ चलो बढ़िया कड़ी बात बाद में खाएँगे अगले साल। <laughs> ये फूल निकालते समय अध्यक्ष जी के सर पे लगी हो भाई क्या हुआ?
ये ये खोल ये सामो करियो।
है? क्या हुआ?
ये उठा मैं तो मैं तो ना ना।
हाँ जी। ज़्यादा लगी? है? क्या हुआ? है? हेलो भाई क्या हुआ ज़्यादा? है? ये चलो गाड़ी में बैठाओ इसको। ये तो कटेला। ये दियो। ये दियो यो।
बड़ी खून आयो।
ये दियो।
गिला गिला।
<laughs> ज़्यादा लागी?
सुन।
हैं? चलिए भाई अभी सारे पाइप निकाल दिए हैं। बाकी कुछ पाइप नीचे रोड पे दो तीन चक्कर चले गए हैं और थोड़ा बहुत बचा है, लास्ट चक्कर जाएँगे और अभी मंदिर में दर्शन करके भी आते हैं क्योंकि इतने नज़दीक आए रखे तो एक चक्कर दर्शन भी हो जाएगा। और साथ में मंदिर की सीढ़ी है तो पंकू भाई लेके आ रहा है उसको तो उसको भी ऊपर रख देते हैं। और किसी भी चीज़ को बनाने में ना बहुत टाइम लगता है, लेकिन कल तक आपने देखा होगा ये वाले ग्राउंड में पूरा सजावट करा था तो अभी सारा निकाल दिया है। अब बस प्रकृति जैसी थी वैसे ही। बाकी इधर जितने भी आ, कल आपको कूड़ा कबाड़ दिख रहा था होगा उसको क्लीन कर दिया है। बाकी जो जितना भी थोड़ा बहुत बचा था वो जब सूख जाएगा उसको भी ख़त्म कर देंगे। क्यों? चल भाई। चलिए जय नारायण। चलिए जी अभी दर्शन वगैरह भी कर दिया है। बाकी ताऊ जी यहीं रहते हैं आजकल क्योंकि चार पाँच दिनों से जन्माष्टमी की तैयारी भी थी इस वजह से ताऊ जी यहीं रहते थे। तो ताऊ जी का रात्रि विश्राम यहीं होता है और आज भी यही है, शायद कल परसों से घर आएँगे परमानेंट। तो फ़िलहाल चलते हैं हम लोग, बस वहाँ पर से पाइप वगैरह ले जाना है। केवल चार पाइप छूट रखे हम दोनों के लिए, उनको ले चलते हैं रोड पे और वहीं से घर की ओर निकल जाएँगे।
चलिए भाई, अभी सारा सामान रोड पे पहुंच गया है। बाकी आज शाम को तो गाड़ी आएगी, ताऊ जी जा रखे हैं मार्केट और कुछ सामान ये रहा, ड्रम और पाइप, और बाकी सामान रोड पे है। तो कल सुबह ताऊ जी आएंगे, लेकिन कल सुबह हम शायद कहीं ट्रिप पे होंगे, सुभाष और मैं। क्या पता अगर नहीं गए तो हम ही आ जाएंगे। और अभी सामान देख लो, यहाँ बहुत पड़ा है, पाइप है वो सारे उधर इकट्ठा कर दी है। बाकी ये दुकान वालों का था, इनको भी नीचे ले जाना है, जो उधर चारपाई वगैरह है। तो निकलते हैं, एक ही बाइक है, आदमी है तीन और एक ही चार। फाइनली घर पहुंच गए हैं और अभी गांव वाले मंदिर में जो सजाया था उसको भी निकालना है, टेंट हाउस वगैरह, तो उसको देखते हैं थोड़ी देर में। अभी दीपक भाई और भी आ जाएंगे तब निकालेंगे। तो अभी देख लो धूप लग गई गांव में।